आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is the invasion of cancerous cell from one part of the body to another of body is called. अब यहाँ अगर हम बात करेंगे इन्वेजन ऑफ cancerous सेल की, एक पार्ट की बॉडी से दूसरे पार्ट ऑफ द बॉडी तक जाना, उसको हम क्या कहते हैं? अगर हम अपने ऑप्शन वन को देखें दैट इज कॉन्टैक्ट इनहिबिशन, तो ये process of arresting cell growth होता है। ओके, तो क्या होता है? प्रोसेस ऑफ अरेस्टिंग, क्या करता है ये? अरेस्ट करता है सेल के किस चीज़ को? ग्रोथ को। ओके, अब यहाँ पर देखा जाए सेल्स के ग्रोथ को ये कैसे अरेस्ट करता है? जब क्या होता है, सेल्स क्या आती हैं, कांटेक्ट में आती हैं एक दूसरे के। ओके, ये क्या आती हैं, कांटेक्ट में आती हैं किसके, एक दूसरे के, तो ये इसके ग्रोथ को क्या कर देता है, अरेस्ट कर देता है। तो ये कॉन्टैक्ट इनहिबिशन प्रोसेस नहीं होता। अब यहाँ अगर हम बात करें अपने ऑप्शन टू की, दैट इज मेटास्टेसिस। मेटास्टेसिस एक ऐसा प्रोसेस होता है जिस प्रोसेस में क्या होता है कि स्प्रेड होता है cancerous सेल का। ओके, यहाँ कर, यहाँ पे क्या होता है, स्प्रेड होता है क्या चीज़, कैंसर सेल्स का। और ये जो cancerous सेल्स हैं ये स्प्रेड होते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो सबसे पहले तो जहाँ जिस प्लेस पर ये क्या होते हैं, फॉर्म होते हैं, वहाँ से ये क्या करते हैं, अनदर प्लेस पर क्या हो जाते हैं, स्प्रेड हो जाते हैं। वहाँ पर जाके ये क्या हो जाते हैं, फॉर्म हो जाते हैं। ओके, अब यहाँ पर देखा जाए तो इस प्रोसेस में, मेटास्टेसिस प्रोसेस में सबसे पहले क्या होता है कि कैंसर सेल्स जो होते हैं, ओके, कैंसर सेल्स, ये कैंसर सेल्स क्या करते हैं, ब्रेक हो जाते हैं। ओके, ब्रेक हो जाते हैं और ये ब्रेक कर देते हैं अपने ओरिजिनल ट्यूमर को, और यहाँ से अपना ओरिजिनल ट्यूमर ब्रेक करके ये क्या करने लगते हैं, ट्रैवल करते हैं। ओके, और ये ट्रैवल किससे करते हैं, ट्रैवल करते हैं थ्रू ब्लड। ओके, ब्लड से ट्रैवल करते हैं या फिर ये ट्रैवल करते हैं लिम्फ सिस्टम से। ओके, ब्लड सिस्टम या लिम्फ सिस्टम से ये क्या करते हैं, ट्रैवल करते हैं, और यहाँ से ये क्या कर लेते हैं, फॉर्म कर लेते हैं नए ट्यूमर को। ओके, नए ट्यूमर को क्या कर लेते हैं, फॉर्म कर लेते हैं। अब यहाँ देखा जाए तो ये जो कंडीशन है invasion of cancerous cell from one part of the body to another, ये हो जाएगा हमारा कौन सा condition, metastasis, that is option two. अब अगर हम बिनाइन ट्यूमर की बात करें तो ये एक ट्यूमर का टाइप होता है और ये ऐसे ट्यूमर के टाइप होते हैं जो, जो ट्यूमर कैंसरस नहीं होते, तो हम कह सकते हैं ये हार्मलेस ट्यूमर होते हैं।
ओके, ये क्या होते हैं? हार्मलेस ट्यूमर होते हैं। तो ये ऑप्शन यहाँ से रॉन्ग हो जाएगा। अगर हम ट्यूमर की बात करें तो ये कॉज कर सकते हैं क्या? कैंसर। और ये क्या हो जाता है, जब ग्रोथ होने लगता है या फिर मास ऑफ सेल्स हो जाते हैं, इकट्ठा होने लगते हैं सेल के ऊपर, मास इकट्ठा होने लगता है, बहुत सारे सेल्स क्या होते हैं एक दूसरे के ऊपर इकट्ठा होने लगते हैं, तो ट्यूमर फॉर्मेशन होता है। दो तरीके के होते हैं, बिनाइन एंड मैलिग्नेंट। तो ये भी ऑप्शन हमारा रॉन्ग है। इन्वेजन ऑफ cancerous सेल क्या होता है हमारा? Metastasis, that is option 2।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।